अल्हम्दुलिल्लाह आज है पहला रोज़ा। तो जैसे आपको पता था कि सहरी के बाद सोए थे, तो अभी हम जोहर के टाइम उठे हैं। तो समझ में आया आपको, यानी कि आधे से ज़्यादा रोज़ा तो इन्होंने सो कर ही निकाल लिया। तो भाई ऐसे तो बहुत ज़्यादा सवाब देगा अल्लाह ताला इनको रोज़े का, क्योंकि रोज़े का मतलब इन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया है अपने व्यूवर्स को। और देखो, जिसको अंडा तोड़ना नहीं आता, जिसको चने तक भिगोने नहीं आते कि चने को एक्चुअल में भिगोते कैसे हैं, इतना तो आप पाँच साल के बच्चे को भी दे दोगे ना काम, तो चने वो भी भिगो कर आपको ढंग से दिखा देगा। उसको भेज दिया है टीज़ा के साथ कि जाओ तुम जाओ डॉक्टर के दिखाने के लिए। उसमें अकल है वैसे, जिसको चने भिगोने की अकल ना हो उससे उसको डॉक्टर से बात करने की अकल है। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर ले, जिससे कि मेरी आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। तो कैसे मैडम ने चने भिगोए हैं, पचका किया वो तो आपने देख ही लिया है। कह रहे एक किलो चने, भाई एक किलो चने अगर ये इतने सारे लोग भी हैं ना तो भी एक किलो चने नहीं लगते, क्योंकि वो भी फूल जाते हैं और फूल का जस्ट डबल हो जाते हैं। तो इतने सारे लोगों के लिए आधा किलो चने इनफ थे, लेकिन पूरे एक किलो चने भिगो के रख दिए हैं और उसमें भी एक गिलास पानी में, जो कि वो खुद ही उसका शौहर जो है उसका पचका करता हुआ नज़र आ रहा था। अरे भाई तुम ये एक बार जब तुम्हें पता है कि तुम्हारी बीवी को कुछ आता जाता नहीं है, तो जो भी वो काम किया करे तुम घर में पड़े पड़े करते ही क्या हो, उसको एक बार दोबारा से देख लिया करो कि सही से किया है कि नहीं किया है। और उसमें भी कहना है कि इसने ये काम बिगाड़ा और इसने ये कांड किया, उसमें कोई कांड नहीं है। चलो वो एक्चुअली अगर हो भी गया, पानी कम डाला था तो उसका कोई नुकसान थोड़ी ना हुआ है। उनको वापस से आप फिर से पानी भर दो ऊपर तक और वो दो घंटे में फिर से वापस से आपको जो है फूल कर नज़र आ जाएंगे, यानी कि फिर से वो भीग जाएंगे बहुत अच्छी तरीके से। फिर नमक डाल के और थोड़ा सा एक चुटकी सोडा डाल के उबाल लो। देसी तरीके से एक बात समझाती हूँ, अगर कोई लड़की जब ऐसे काम करती थी ना शादी से पहले, तो यूँ कहते थे कि ऐसे सब का सारे काम करना, बिगाड़ना और फिर ऊपर से हंस के दिखाना, यानी कि लखन झड़ जाना, यानी कि जो भी तुम्हें काम करना आता है ना वो भी तुम्हें जो है जाते रहेंगे, ये कहने का एक मतलब होता था देसी भाषा में। और ये तो भाई इसने तो अपना धंधा बना लिया इन सारी चीज़ों को, यानी कि अपना कंटेंट बना दिया, कमाने का ज़रिया बना लिया है, ये काम बिगाड़ना और ऊपर से हंस के दिखाना। और जैसे कि हमने पहले भी कहा था कि ये सारे काम जो है आप Ramjan से पहले भी कर सकते थे, क्या एकदम तो है नहीं कि Ramjan को आज दूसरा तीसरा दिन हो गया जब इन्होंने ये video शूट की है, तो क्या एकदम से जो है एकदम सारा वेट बढ़ गया होगा। भाई आप जो है पिछले दो तीन साल से लोग आपको कहे जा रहे हैं कि इस लड़की का चेकअप कराओ, इस लड़की का चेकअप कराओ, लेकिन इनको ले देकर रमज़ानों का ही टाइम मिला है जिससे कि उसका रोज़ा छुड़वा दिया और फिर उसको जो है बुलवा लिया है टेस्ट कराने के लिए। तो देखो तो सही वहाँ जीजा बैठा बैठा मजाक उड़ा रहा है, वो ऐसे डर रही है, ऐसे घबरा रही है जैसे इसका एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आने वाला है। भाई जो डरता है तो डरता है, उसमें कोई इसकी बड़ी बात नहीं है। मैंने तो इससे भी बड़ी बड़ी एज के लोग देखे हैं जो डरते हैं। और अपनी मैडम को क्या भूल गए कि ऐसी बड़ी बड़ी आंखें निकाल के इतराने का नाटक कर करके दिखाती है, जबकि थायराइड वाले पेशेंट जो है हर छः महीने पे तीन महीने पे साल भर में पता नहीं कितनी बार थायराइड का टेस्ट देते हैं और कितनी बार इंजेक्शन वो जो है ब्लड टेस्ट देते हैं। अपने किए हुए कांड को नीचे आके सबको बता रहे, एक एक बंदे को। यही तो कंटेंट है इनका कि ऊपर बताओ, ऊपर खाला को बताओ, ऊपर क्या कांड कर कर आई हो। हद है भाई, पति भी ऐसे ही मिल गया है। इसको कहते हैं अल्लाह मिलाई जोड़ी। अल्लाह क्या मिलाई, खुद ने <laughs> मिला के बना ली है, और वो भी ज़बरदस्ती की धमकी देकर माँ बाप को उसकी। इतने कपड़े लाती है, इतने कपड़े इसको आते हैं, उसकी पिया जो भी वो अपना स्टोरी वगैरह सब लगाती रहती है प्रमोशन के लिए, फिर भी अम्मी के सूटों पे नज़र लगाते रहती, देखो कितना अच्छा सूट, कितना प्यारा सूट। तो कहती है हमारे लिए भी ऐसे Ramjan के लिए तैयार कर देती। तो सूट लाओ, सिलाओ और तब हमारे सामने पेश करो। वाह, कहीं की महारानी होना। अरे हाँ हाँ, मैं तो भूल गई, तुम तो अपने आप को प्रिंसेस कहलवाना पसंद करती हो ना। और फिर कहती है, और फ्रेंड्स आप सबने कहा है ना ऑरेंज वाला सूट ले लो, मतलब कोई सवाल पूछती है तो फिर उनके जवाब पे रिप्लाई भी करती है और फिर दिखाती भी है, देखती भी है कि लोगों ने क्या रिप्लाई करा। लोग जब तुम्हें इतनी इतनी सीख देते हैं उनको भी कभी कभी बता दिया करो और रिप्लाई भी कर दिया करो कि हाँ लोग मुझे सीख देते हैं। या वो जो उस बच्ची के लिए जब लगातार लोग मैसेजेस कर रहे हैं पिछले दो साल से, ढाई साल से, तब इससे पहले कम से कम गौर कर लिया होता। तो फ्रेंड अब हम आ गए हैं पाव लेने के लिए। फ्रेंड्स नहीं फ्रेंड, क्योंकि आज तो हमारे यहाँ पे कंटेंट शूट होगा, क्योंकि सारे कंटेंट पे हमारा हक है, क्योंकि हमारे यहाँ रोज़ अफ्तियार होगा और जिसमें हम भर भर के पचके करेंगे और शूट करेंगे और हंसेंगे भी। लो अभी नई बात सुन लो, पपीते को काट के छील के कह रही है यही सबसे ज़्यादा मुश्किल है, बाकी तो सब आसानी से हो जाता है। आप जब मैंगो को भी कट करते हो तब भी तो मैंगो को ऐसे ही कट करते हैं ना, उसके पहले उसको पील करते हैं फिर उसके पीसीस करते हैं, तो उसमें कहाँ कौन सी चीज़ ज़्यादा मुश्किल हो गई ज़रा बताना आप। हाँ लेकिन ना करने वालों के लिए तो भाई मुश्किल है भाई। बनाया था ना पैसे लगा के नमाज रूम, वो सिर्फ इतना नमाज रूम बनाया था कि दोनों मियाँ बीवी भी एक साथ नमाज नहीं पढ़ सकते, तो इतना छोटा बनाने की ज़रूरत ही क्या थी और उसको स्पेशल रूम देने की क्या ज़रूरत थी अगर वो पूरा ही साफ़ सुथरा है इनके अकॉर्डिंग। और ये कह रहे हैं कि हाँ यहाँ पे भी पढ़ सकते हैं, जहाँ आपने नोटिस किया होगा ना, ये देखिए एक स्क्रीनशॉट शेयर कर रही हूँ, प्लीज़ स्क्रीन की तरफ देखिए। ये तो ये देखिए अम्मी और खाला जो नमाज़ पढ़ रही हैं, यहीं सामने ट्रेडमिल रखा हुआ है और यहीं नमाज़ अदा कर रही हैं। क्यों? क्योंकि ये लोग जो है उसमें, क्योंकि खाला को घुटने मोड़ने की प्रॉब्लम है तो वो चेयर पे नमाज़ पढ़ती हैं, और तो अम्मी भी चेयर पे नमाज़ पढ़ रही हैं, मतलब अम्मी तो पढ़ लेती हैं ना नीचे उसमें बैठकर, लेकिन चलो अगर हो सकता है भैया अम्मी को भी प्रॉब्लम हो। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर नमाज रूम में नहीं कर सकते, या तो भाई ये कि सिर्फ एक ही बंदे के लिए प-, बनवाया है, मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं थी स्पेशल अलग से नाम देने की, वो जाली लगवाने की, उसको पूरे को आप ऐसे ही छोड़ सकते थे और ये कह सकते थे कि ये पाक सुथरा साफ़ सुथरा रूम है। तो फ्रेंड फिर से फ्रेंड फ्रेंड आज देखो क्या क्या बन रहा है, आइए चलिए मैं दिखाता हूँ। तो ये बैटर है, ये प्याज के पकौड़े बन रहे हैं और क्या क्या बन रहा है वो पता भी नहीं है, वो पूछ कर बताएंगे। अब देख लो इस मंद बुद्धि को, इसको ये नहीं पता कि Ramjan में ऐसे खाने का नाम और ये सब चीज़ें ऐसे नहीं बोलना चाहिए।
रोज़ा मुकरू हो जाता है। तो कह रहा है कि उसके क्योंकि फेस पर बेसन लगा हुआ था, मुझे तो ऐसा लगता है ये जो चोचला है ना ये भी जानबूझ के किया गया है कि वही फेस पे पूरे अगर लगता होता आपके हाथ सने होते तो फेस पे बस ऐसे टिक करके लगा होता जैसे उंगली से टिक करके लगा लिया हो। हद है भाई, कंटेंट क्रिएट करने की माहिर है ये कंटेंट क्रिएट करने में। तो हंस के कह रहा है सर ढकते हुए उसका, क्योंकि उसके चार बाल दिख रहे थे ना आगे के खुले हुए, जो चांद दिख रही थी उसकी टकलीपन। तो कहता है कि खा रही है ये बेसन घोल रही है, मतलब रियली में वो रोज़ेदार है और तुम उसको कह रहे हो कि बेसन खा रही है सचमुच में। स्पेशली नोटिस कराने के लिए कह रही है तस्बीह की जगह नहीं देखी आपने, ये देखो। तो वो कह रही है ये कितने दाने हैं, ये कितनी बड़ी है। तो कह रही है बस पढ़ते रहो, गिनती से कुछ नहीं होता। भाई गिनती से कुछ क्यों नहीं होता, बहुत होता है गिनती से। बहुत सारी चीज़ें जो होती है वो गिनती से ही पढ़ जाती हैं। जो मुल्ला मौलवी सब बताते हैं कि तैंतीस बार ये पढ़ना है या इक्कीस बार ये पढ़ना है या एक सौ एक बार ये पढ़ना है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो गिनती से बहुत फ़र्क पड़ता है। तुम नई बात बता रही हो, नई चीज़ें बता रही हो। कह रही है वो घिसने वाला कहाँ है, मतलब अभी तक भी इसको ये समझ में नहीं आया कि इसको स्लाइसर बोलते हैं। मतलब इसको कमेंट बॉक्स भर दिया लोगों ने लिख लिख कर, तभी भी इसको ये समझ में नहीं आया कि इसको स्लाइसर बोलते हैं। तो यही बोलकर बोलना चाहिए था ना, नीचे से उठा लाओ। क्योंकि रिज़ा का रोज़ा नहीं है, क्योंकि उसको ब्लड टेस्ट कराना था, तो इसलिए सारी चीज़ें उसको टेस्ट करा के कह रही है। तो फ़नी क्या देख लो, जुमला नया सुन लो। कहते हैं सुना है हमने कि Ramjan की हालत में जो ना आप टेस्ट कर सकते हो, किसी का आदमी अगर जालिम हो और उसको जो है मार पिटाई का डर हो तो वो जो है चेक कर सकती है, टेस्ट कर सकती है। तो अब ये देखो सीख देने चली है, खबरदार अगर किसी ने ऐसा किया है, अगर कोई नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन कोई भी ऐसा नहीं करना चाहिए और औरतों की इज्जत करनी चाहिए। बस ये सारा ठेका जो है दोनों भाई बहन ने ले रखा है, एक ने अपनी बीवी को गुलाम बना के रख रखा है तो एक ने अपने शोहर को गुलाम बना के रख रखा है। बस ये समझते हैं कि जैसे हम अच्छे हैं ना वैसे बाकी सारी दुनिया अच्छी है, लेकिन ये नहीं पता है कि बाहर निकल कर देखो दुनिया कैसी कैसी है, आपसे भी बहुत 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 अच्छी है दुनिया। कहती है वैसे तो मैंने आसपास देखा है कि सब अच्छे होते हैं, लेकिन अगर नहीं होते हैं तो सुधर जाओ, अल्लाह से डरो। तुम नहीं डरती हो अल्लाह से, तुम्हें डरना चाहिए ना। तुम किसी की औलाद को छीन कर ले आई हो माँ बाप से, बूढ़े माँ बाप को छोड़ के आ गई हो मरने के लिए, जैसे तुम्हारी मम्मी छोड़ कर आ गई हैं तुम्हारे पापा को लेकर, और फिर उनके आखिर वक्त में भी जाने नहीं दिया। खुदा ना करे, मुझे डर लगता है ये सोच कर भी कि शायद फ़नी के मम्मी पापा के साथ ऐसा ना हो, क्योंकि बहुत दूर आप लोग रहते हो और जब तक अब तक खबर आए किसी चीज़ की, उनकी बीमारी तकलीफ़ की, तो खुदा ना करे कुछ ऐसी बात ना हो जाए। तो शर्म आनी चाहिए और डरना आपको चाहिए। मुझे तो ये समझ में ना आता है ऐसी कौन सी लड़कियां, कौन सी औरतें हैं जो इनकी इतनी मुरीद हो जाती हैं कि इनकी ऐसी घटिया हरकतों के बाद क्या वो अपने पीहर को छोड़ छोड़ के अपने ससुराल को नहीं संभाल रही हैं? क्या अपने ससुराल, अपने शौहर, अपने अपने जो इन लॉज हैं या अपने सास ससुर हैं, ननद हैं, उनको नहीं देख रही हैं क्या? अपने फ़र्ज़ अदा नहीं कर रही हैं? जो उनको ये सीख नहीं देती कि तुम भी अपने फ़र्ज़ अदा करो। एक लड़की शादी होकर ससुराल विदा होकर जाती है ना तो ही रिस्पेक्टेबल होती है वो, अदरवाइज़ तो भाई ये घर जमाई बना के ही ले आई है उसको, और वो भी जब जब वो इकलौता लड़का है। ठीक है भाई, उनका अगर देखने के लिए इसके फ़नी के दो चार भाई होते तो समझ में भी आता कि भाई इस भाई ने नहीं करा तो बाकी के दो भाई तीन भाई तो हैं उसके देखने के लिए, वो देख लेंगे। लेकिन अगर अकेला इकलौता बेटा है और उसको भी ये छीन के ले आई है उनको मरने अकेले छोड़ने के लिए हरी बीमारी में, तो कितनी गलत बात है, शर्म आनी चाहिए इसको, अल्लाह की मार पड़ेगी इसको। देखो भाई वक्त तो सबका आना होता है और एक दिन इसका भी वक्त आएगा। अपने झूठ अपने ही व्लॉग में खुद ही बता देते हैं, पहले कुछ और बोल देते हैं फिर कुछ और बोल देते हैं। कहती है ये हमारी भोपाल की याद है, जब पापा लेकर आते थे तीन किलो, तो अम्मी ने कहा पीछे से तीन किलो नहीं पाँच किलो, तो मतलब एक बार में पाँच पाँच किलो इनके पापा जो है वो आम लेकर आते थे और ये एक मिनट में खाकर उसको उड़ा देते थे। इतने गरीब थे फिर भी पाँच पाँच किलो इनके घर में आम आया करते थे। तो भाई ये जो बताते हो कि दुपट्टा नहीं होता था ओढ़ने के लिए, लेकिन पाँच पाँच किलो आम खाने के लिए पैसे हुआ करते थे, तो कौन सी बात में सच्चाई है ज़रा ये भी बता दो। और अगर लोग ये कहेंगे कि भाई उस ज़माने में आम जो है वो कम पैसे के आते थे, तो उस ज़माने में दुपट्टा भी तो कम पैसे का ही आना चाहिए ना। अब आलू की चिप्स की तरह से अगर आप आलू को काटोगे स्लाइसर से और फिर उसको जब तलोगे बेसन में डिप करके तो वो फूल जाते हैं, उनका जो बेसन है ना ऊपर का वो फूल जाता है। लेकिन अगर आप आलू को थोड़ा मोटा काटोगे तो वो जो ऊपर का बेसन है ना वो नहीं फूलेगा। ये एक ट्रिक है, आप चाहे तो आजमा कर देखिए। अगर आपको चिप्स की तरह से बनाना है ना उनको, तो आप जो है ना उनको स्लाइसर से बिल्कुल बारीक काटिएगा, और अगर पकौड़े की तरह से बनाना है तो आप थोड़ा सा मोटा काटिएगा। तो कहती है जो फूलना चाहिए पूड़ी वो तो फूलती नहीं है, और जो पकौड़े फूलने नहीं चाहिए वो फूल रहे हैं। वाह, इसके लिए ना अकल हुई चाहिए होती है जो तुम्हारे पास नहीं है सोचने के लिए। चीज़ें अभी बन रही हैं, यानी कि पूरी तरह से बनी नहीं है, लेकिन एक प्लेट में अफ्तियारी लगाकर नीचे लेकर जा रहे हैं इनके वॉचमैन भैया जो Ramjan रखते हैं उनको देने के लिए। तो सारी चीज़ें बन जाती हैं, गुलगुले वगैरह सारी चीज़ें बन जाती तभी लेकर जाते। अभी तो इन्होंने जो वड़ा पाव का था उसके वड़े पाव भी नहीं बने थे और पहले ही ये सीन दिखा दिया कि वो प्लेट लेके नीचे जा रहे हैं। और भाई मैं भी इस चीज़ के लिए अग्री करती हूँ, अगर आपके आसपास कोई भी ऐसे लोग हैं जो बाहर से रहते हैं, अपनी ड्यूटी करते हैं, तो भाई उनको अगर आप एक टाइम का जो प्रोवाइड करा सकते हैं उनको इफ्तियारी में जो भी कुछ है आपके पास उसको मिल बांट कर अगर उनको भी शेयर कर दें तो इसका बहुत बड़ा सवाब है और इस सवाब को आपको लेना ही चाहिए। तो जो भी है आप उनकी इस तरह से मदद कर दें। और Ramjan का तो मतलब ही यही होता है मिल बांट कर, दुआओं में भी मिल बांट कर शामिल होना और इफ्तियारी में भी मिल बांट कर शामिल होना और एक दूसरे के साथ शेयर करना।
हमारे यहाँ मस्जिद होती है ना, तो मस्जिद में भी जो ना सबके घर से जो भी है बना होता है वो सब जाता है वहाँ पे। जो राहगीर होते हैं, जो लोग गुज़र रहे होते हैं, तो वो क्या करते हैं कि किसी के घर तो जा नहीं सकते क्योंकि राहगीर है, तो वो क्या करते हैं मस्जिद में चले जाते हैं Ramjan खोलने के लिए। तो वहाँ इतनी क्वांटिटी में इफ्तारी आती है कि वहाँ पर जो राहगीर है या जिसके घर में कुछ नहीं है वो वहाँ पर आकर आराम से रोज़ा खोल सकते हैं। ना केवल उस चीज़ का सवाब है सबके साथ रोज़ा खोलना, बल्कि ये भी रहता है कि जिनको नहीं नसीब होता है या जिनको नहीं मिल रहा है, जो राहगीर है, उनको भी रोज़ा खोलने के लिए चीज़ें मिल जाती हैं। Ramjan खोला नहीं है, ये कंटेंट पूरा शूट हुआ नहीं है अभी तक भी, और नए अगले कंटेंट की तैयारी शुरू हो गई है कि अब क्या करेंगे, हम बर्फ़ वाला चैलेंज करेंगे। तो अम्मा को दिखा के कहती हैं ये आ गई सबसे बड़ी खिलाड़ी। मतलब अब अगले वाले व्लॉग में आपको देखने के लिए मिलेगा कि ये इस तरह का चैलेंज कर रही हैं। एक बात बताइए, सच्चे पक्के मुसलमान को घर के इतने काम होते हैं, टाइम से उठना, टाइम से सोना, टाइम से कलाम पाक यानी कि कुरान पढ़ना, टाइम से नमाज़ें पढ़ना, तरावी पढ़ना, फिर अफ्तियारी के लिए सारी चीज़ें बनाना, फिर उनके बर्तन वर्तन सब धोना, किचन साफ़ करना, ये सारी चीज़ें, और फिर जो घर के नॉर्मल झाड़ू पोछा बर्तन के काम होते हैं वो सब करना। अगर किसी के घर में छोटे बच्चे होते हैं जो रोज़ा नहीं रखते उनके लिए भी दिन में खाना बनाना, जो बहुत ज़्यादा बुजुर्ग हैं या बीमार होते हैं वो रोज़ा नहीं रखते उनके लिए भी बनाना। तो एक औरत को या घर की फ़ीमेल को कहाँ इन सारी चीज़ों की फ़ुर्सत होती है कि वो ये सारी चीज़ें सोचे। इसके अलावा भी पर इनको सारी की चीज़ों की सोचने की हिम्मत भी होती है और ज़रूरत भी होती है, क्योंकि यही तो इनका कंटेंट है। बहुत ताकत आ जाती है इनमें, क्योंकि भाई इसी से तो पैसा कमाने के लिए मिलता है। लोग आके मुझे कहते हैं तुम्हें क्या ज़रूरत है रमज़ानों में तुम ये कर रही हो, शैतान सात ताले में कैद हो जाता है। राइट, बिल्कुल सही कहा, शैतान जो है इस तीस दिन के लिए सात तालों में कैद हो जाता है, लेकिन इनके दिमाग पर जो शैतान ने अपनी छाप छोड़ दी है ना, तो वो इन तीस दिनों में भी वो छाप निकलती नहीं है। इसीलिए तो इनके भाई ने Ramjan में नमाज़ पढ़ के, कुरान पढ़ के तुरंत झूठ बोल दिया, जबकि अवार्ड वहाँ टेबल पे रखा हुआ था, और ये बोल दिया कि चलो खोल के देखते हैं डब्बे में क्या है। जो ऑलरेडी खुला हुआ था उसको तुम क्या ही खोल कर दिखाओगे, जो कि इनकी भाभी की तरफ से उनको मिला हुआ था, उनकी ईगो को बूस्ट करने के लिए, क्योंकि मुंह लटका रखा था ना, क्योंकि झलक की ट्रॉफ़ी नहीं मिली थी। और ऐसे ही न जाने कितने रीटेक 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 करके ये लोग उस व्लॉग को शूट करते हैं, तो क्या वो झूठ नहीं होता? झूठी झूठी चीज़ें बताना व्लॉग में, झूठी झूठी चीज़ें अफवाह फैलाना, झूठी बातें बताना, जो नॉन मुस्लिम है वो इन चीज़ों को आँख मीच के भरोसा कर लेते हैं कि हाँ ऐसा ही होता होगा। ये सारी चीज़ें बताना ये ये बहुत अच्छी चीज़ है क्या Ramjan में? और दूसरी बात, Ramjan में दिखावा करना, यानी कि जो भी चीज़ें ये दिखाते हैं ना वो दिखावा है, क्योंकि उसको ये दिखाते हैं, शूट करते हैं एंड then उसको अपलोड करते हैं, फिर उससे पैसा कमाते हैं। ये तो सबसे बड़ा गुनाह आया है। तो छोड़ दो, कहो इनसे कमेंट करके लोगों कि जब तक Ramjan चल रहे हैं ईद तक कोई भी शूट ना करे, ईद का व्लॉग शूट कर ले डायरेक्ट, और जब तक अपनी इबादत करें। और अगर ये व्लॉग शूट करना, झूठ बोलना, झूठ बोल के दिखाना, गलत चीज़ें दिखाना नहीं छोड़ेंगे तो भाई जब उनका अगर वो काम है तो मैं भी अपना काम कर रही हूँ। तो मैं तो जो काम है जो ये दिखाते हैं उसी के बेसिस पे मैं रिएक्शन देती हूँ। अपनी तरफ से कोई नया नहीं, जो दिखाएंगे उसके बेसिस पे ही रिएक्शन होता है। एक मुसलमान होने के नाते जब मुझे लगता है कि ये गलत चीज़ दुनिया को दिखा रहे हैं, गलत चीज़ें बता रहे हैं, गलत तरीके से बता रहे हैं, गलत पोर्ट्रे कर रहे हैं, तो डेफिनेटली उन सब चीज़ों को करेक्ट करने के लिए हज़ार बार भी सामने आऊँगी video लेकर। इनको बोलो जो गलत चीज़ें कर रहे हो, गलत चीज़ें बता रहे हो ना, उसको करेक्ट कर लें, नहीं बनाऊँगी मैं video. लेकिन इस्लाम को अपने अकॉर्डिंग तोड़ मरोड़ के बताना और इस्लाम से बिल्कुल अलग चीज़ें कर कर दिखाना, ये कहाँ तक का सही है? लो भाई, मैं यही सोच रही थी कि अब तक गड़बड़ क्यों नहीं हुई, हो गई गड़बड़। मतलब वो बाहर बैठ के पिज़्ज़ा ने वो गोले गोले से रोल बनाकर, मतलब पेड़े बनाकर दे दिए जो वड़ा पाव बनाना था, तो उनको बेसन में डिप करके जब तलते हैं ना तो इतनी सारी चीज़ें तली हैं, तलते तलते तेल कम हो गया है। तो कह रही है कि लो गड़बड़ हो गई है, ये इतना कम तेल है, एक साल हो गया ना तो मैं वड़ा पाव बनाना भूल गई, मुझे पता ही नहीं चला तेल कम हो गया, अब ये कैसे सिकेंगे। अरे भाई मंद बुद्धि, उनको भी आप उस तेल में सेक सकते हो, उसको थोड़ा सा कढ़ाई को हल्का हल्का सा हिला लोगे तो वो तेल से आराम से तल जाएंगे। जब एक तरफ से सिक जाएंगे फिर उनको जब फ्लिप कर दोगे तो वो दूसरी साइड से सिक जाएंगे। या फिर उसी तेल को उसी तेल को आप किसी छोटे बर्तन में शिफ्ट कर लोगे तो भी वो आराम से इसी तेल में आपके दो दो तीन तीन डालने पर भी सिक जाएंगे। पर इतनी अकल तो होनी चाहिए ना तुम्हें। कह रही है अगर मैं इसमें तेल डालूंगी तो फिर तेल ठंडा हो जाएगा। ओ my God, ये पहले नहीं दिख रहा था? जब एक पहला डाला था उससे पहले देख लेती कि तेल कम है, तेल डाल देती, तेल को तेज़ गर्म कर लेती और फिर बढ़ा लेती। पर इतना तेल वेस्ट करने की ज़रूरत ही क्या थी, अगर इसी तेल में ये आराम से तले जा सकते थे। बस दिमाग होना चाहिए, वो तुम में है नहीं। आज तो हम ये बना रहे हैं और कल से इंशाल्लाह बनाएंगे स्टाइलिश चीज़ें जो इससे पहले हमने कभी नहीं बनाई। बनाओगी नहीं तुम, बिगाड़ोगी और बिगाड़ कर हंसोगी और फिर उससे कंटेंट क्रिएट करोगी और फिर उसके बाद उससे पैसा बनाओगी। यही तो तुम्हारा काम है। तो चलो भाई अब हम देखेंगे क्या नया स्टाइलिश बनाओगी, नहीं एक्चुअली बनाओगी नहीं, बिगाड़ोगी नया। चिल्ला के कहती हैं नान तुमने ये बिगाड़ दिए, देखो तुमने इसको फोड़ डाला। अरे भाई वो जब एक तरफ से सिका ही नहीं है और उस लड़के को नहीं पता, जब तुम्हें इतनी बड़ी को नहीं पता कि कैसे सीखते हैं, कितना सीखते हैं, कितनी देर में सीखते हैं, तो उसे क्या ही पता होगा। तो वो पीछे से चिल्ला के कहता है फ़नी ध्यान सीख लो थोड़ा सा। अरे भाई पहले अपनी बीवी को सिखा फिर उसको सिखाई हो। माशाअल्लाह फालू की मेहनत रंग लाई है। अब फालू ने अकेले ने तो काम किया नहीं है, अम्मी ने फल काटे हैं और जो कैमरे में शूट नहीं करा वो खाला ने भी बना बना कर दिए हैं। पिज़्ज़ा ने उसको जो है वो पेड़े बना बना कर गोल गोल बना कर दिए हैं, जिससे कि वो आराम से जो है इनके वड़ा पाव बन जाए। तलते हुए वो दिखाई दे ही रहा था भाई इनका।
ठीक है ना। और दूसरा हो सकता है गुलगुले का आटा भी खाला ने जो है उसको तैयार करके दिया हो। फिर तीसरा वो जो बेचारा शरबत भी जो है ना नान ने बनाया है, बस अरफनी ने कैमरा पकड़ा है। तो भाई अकेली ने करा होता ना, जिस दिन ये अकेले इतना सारा काम कर ले भाई मैं मान जाऊँ। सत्रह मिनट के व्लॉग में कम से कम सत्रह बार चने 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 चने। अरे भाई ठीक है, तुझ में नहीं है अकल, तो उसको हर एक बंदे को दिखाना बताना फिर उससे कंटेंट क्रिएट करना ज़रूरी है क्या? अकल नहीं है तुम में कि हाँ तुम चने भी नहीं भिगो सकती, अंडा भी नहीं तोड़ सकती। नहीं कहता आज तुम्हारे सात खून माफ़ है, तो कह रही किस किस को मारूँ मैं, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम्हें Ramjan में होते हुए, Ramjan रखते हुए तुम ये कह रही हो कि मैं बताऊँ मैं किस किस को मारूँ। पता भी है ये कितना बड़ा गुनाह है, इससे आपका रोज़ा मुकरू हो जाता है। कहते हैं ना ज़बान का रोज़ा, आँख का रोज़ा, मुंह का रोज़ा, नाक का रोज़ा, हर चीज़ का, बॉडी के हर एक पार्ट का रोज़ा होता है। गलत नहीं सुनना, गलत नहीं बोलना, गलत नहीं सोचना, गलत नहीं देखना, हर चीज़ का। और ये मैं उनको बता रही हूँ, तुम्हें तो खैर मालूम होगा ही, लेकिन मैं ये उनको बता रही हूँ जो मेरे नॉन मुस्लिम, मेरे जो भी subscriber है, मेरे फॉलोअर्स हैं, मैं उनको बता रही हूँ जिनको नहीं मालूम। एक्चुअली रोज़ा जो है ओवरऑल पूरी बॉडी का होता है, उसमें गलत काम नहीं करते, ना गलत सोचते हैं, ना गलत देखते हैं, ना गलत सुनते हैं, ना गलत सुनते हैं, ना सूंघते भी नहीं है। मतलब बहुत सारी चीज़ें ऐसे हैं जिसमें रिस्ट्रिक्शन होते हैं, जिसमें हमारा जो रोज़ा है उसका धीरे धीरे करके सवाब जाता रहता है। यानी कि आपने रोज़ा तो रख लिया लेकिन उसका सवाब आपको प्रॉपर नहीं मिलेगा, यानी कि फिर आप एक तरीके से वो फाका हो जाता है। फाका तो आप समझते हो ना कि जैसे आपने रोज़ा रख लिया लेकिन उसका सवाब नहीं मिला, तो वो फाका का मतलब होता है भूखे रहना। बहुत सारे पॉइंट हैं, क्योंकि ये चालू अपी है ना, हमें बहुत सारे पॉइंट देती है, क्योंकि ये इतनी इतनी ज़्यादा बचपने में रहती है कि ये इतनी सारी चीज़ें पचके करती है कि भाई मुझे जो ना ना चाहते हुए भी उसको दो पार्ट में लेना होता है। तो चलिए मैं नेक्स्ट पार्ट में मिलती हूँ आपसे। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।